नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं हूं आशुतोष तिवारी। Madhya Pradesh में कहीं बाढ़ जैसे हालात हैं तो कहीं सूखे की स्थिति निर्मित हो गई है। कई ऐसे जिले हैं जो सूखा से प्रभावित हैं, सूखे होने की वहां पे आशंका जताई जा रही है। इसके अलावा आपको बता दें कि कई ऐसे जिले भी हैं जो बाढ़ से प्रभावित हुए हैं, जहां जल प्रलय ने अपना रौद्र रूप धारण किया और कई ऐसे घर हैं जो उजड़ गए हैं, जो मलबे में तब्दील हो गए हैं। कई ऐसे लोग हैं जो अपने घर से बेघर हो गए हैं। अब प्रशासन उन तक मदद पहुंचाने की कोशिश कर रही है। लेकिन जो जिले हैं जो सूखा से प्रभावित हैं उनकी संख्या पहले सात थी, अब वो बढ़कर दस हो गई है। ये भी एक महज इत्तेफाक आप समझ सकते हैं, क्योंकि कहीं कहीं Madhya Pradesh में भारी बारिश से जल प्रलय की स्थिति निर्मित हुई। कहीं ऐसे जिले हैं जहां लोगों को अभी भी बारिश का इंतजार है। बहुत सारे ऐसे जिले हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि कहां कहां अभी लोगों को बारिश का इंतजार है, कहां सूखे की स्थिति है वो बनी हुई है। अभी की स्थिति में दस जो जिले हैं जिनमें सामान्य से काफ़ी कम बारिश हुई है, उन जिलों में धार है, खरगोन है, बड़वानी है, बुरहानपुर है, पन्ना है, दमोह है, कटनी है, जबलपुर है, सिवनी है और बालाघाट में लोगों को अच्छी बारिश होने का इंतजार है। अच्छे अगले कुछ दिन बारिश नहीं होती है तो इंदौर, छिंदवाड़ा, झाबुआ, हरदा, होशंगाबाद और खंडवा भी रेड जोन में आ सकते हैं। यहाँ पर अभी तक सामान्य से 10 से लेकर उन्नीस फीसदी तक पानी कम गिरा है, जबकि स्थिति है जो सामान्य से बेहतर है उसकी अगर बात कर लेते हैं तो इसमें भोपाल, उज्जैन, रीवा, रायसेन, नीमच समेत अन्य जिले इस पर जहां इस बार मानसून सामान्य गति से चल रहा है। हालांकि विदिशा, शाजापुर, राजगढ़ और मंदसौर में, आगर में, ग्वालियर में, भिंड में ज़्यादा बारिश हुई है, लेकिन हालात अभी काबू में हैं। आपने ये तस्वीरें देखी होंगी Madhya Pradesh से कैसी तस्वीरें निकलकर सामने आई हैं कि लोग लोगों के आसियाने उजड़ गए, लोग अपने घर से बेघर हो गए, लोगों को पर तक राहत सामग्री तेजी से पहुंचाई जाने लगी। गुना और श्योपुर, शिवपुरी जैसे जो जिले थे वो बाढ़ से बुरी तरह से प्रभावित हुए। दर्जनों से ऐसे गांव थे जो डूब गए थे और लोगों के घर में एकदम पानी भीतर तक जा चुका था। इसके अलावा आपको बताते हुए आपको बता दें कि इसके अलावा लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन प्रशासन के द्वारा किया गया, समय समय पर लोगों को निकालने की कवायद भी की गई, लेकिन फिर भी अभी भी अधिकारियों पर गाज गिर रही है। सरकार पूरी तरह से मुस्तैद है और कार्यवाही करते हुए नजर आ रही है। कलेक्टरों को हटाया जा रहा है, एसपी को हटाया जा रहा है। आज ये बड़ी कार्रवाई हुई है। वहीं जनता में लोग जनता में सरकार को लेकर आक्रोश भी देखा जा रहा है। ये आरोप लगाया जा रहा है कि बाढ़ से पहले अगर इतना बड़ा खतरा था तो मुनादी भी नहीं कराई गई, ना ही लोगों को बताया गया कि वो अपना घर छोड़ के अपना अपने सामान को निकाल कर वो लोग दूसरी जगह पर पलायन कर सकें, क्योंकि उस समय जरूरी इसलिए भी था क्योंकि उस समय जो हालात बने हुए थे, तेजी से लोग कोई अपनी मवेशी को लेकर भाग रहा था, कोई जरूरी सामानों को निकाल कर भाग रहा रहा था। जल प्रलय ने ऐसा रौद्र रूप दिखाया था जिससे बाढ़ प्रभावित इलाकों में लोग लोग बुरी तरह से प्रभावित हुए थे, जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया था। वहीं हैरत की बात यह है कि कहीं जहां बाढ़ की स्थिति बनी हुई थी, वहीं अब जो है सूखे की स्थिति भी बनी हुई है। दस ऐसे जिले हैं Madhya Pradesh के जिनकी संख्या पहले सात थे, सात जिले जो सूखे की कगार पर थे, लेकिन अब Madhya Pradesh में दस ऐसे जिले हैं जहां सामान्य से भी कम बारिश हुई है। लोगों को एक बेहतर और अच्छी बारिश का इंतजार अभी भी हो रहा है। लोग इंतजार कर रहे हैं कि जल्द से जल्द वहां पर बारिश हो और सामान्य बारिश हो, जिससे वहां के लोगों को किसी भी प्रकार की असुविधा ना हो, खेती में किसी भी प्रकार की असुविधा ना हो और एक सामान्य बारिश के साथ ही वो आगे बढ़ सकें। और वहीं देखने वाली बात है कि Madhya Pradesh में ठीक विपरीत वहीं अगर परिस्थितियों को देखेंगे तो कहीं बाढ़ जैसे हालात, तो कहीं ये आप प्रकृति का ही एक दो चेहरे आप कह सकते हैं कि कहीं बाढ़ जैसे हालात तो कहीं सूखे की स्थिति निर्मित है।